Hello friends, welcome to our channel stitching with Reena. Friends, आज हम आपको naira style kurti ki cutting और सिलाई करना बताएंगे। तो यहाँ पे इसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है और ये जो कपड़ा है ये ढाई मीटर कपड़ा है। ढाई मीटर में हमें थर्टी सिक्स साइज़ की कुर्ती बनानी है, तो थर्टी सिक्स साइज़ से थर्टी एट तक आराम से बन जाएगी ढाई मीटर कपड़े में। और अगर जो आपको इससे ज़्यादा बड़ी बनानी है, फोर्टी से ऊपर की बनानी है, तो आप तीन मीटर कपड़ा लीजिएगा। तो यहाँ पे हम ऊपर का जो बॉटम पार्ट होता है उसको कट करने के लिए एक साइड से मैंने कपड़े को फोर फोल्ड करके फोल्ड कर लिया है और यहाँ पे नाप के देख लेना है इस तरह से इसकी जो चौड़ाई है वो पूरी आ जाएगी कि नहीं। तो हमारी चौड़ाई फोर फोल्ड में आराम से आ जाएगी और इसकी जो लंबाई रखनी है वो हम लेंगे चौदह इंच। तो हम यहाँ पे चौदह इंच पे निशान लगाएंगे और इसको यहीं से सीधा कर लेंगे और यहाँ से इसको हम कट कर लेंगे। तो ये जो हमारा ऊपर का टॉप पार्ट बनेगा उसके लिए हमने ये कपड़ा कट किया है। बाकी कपड़े को मैंने हटा दिया। अब यहाँ पे इसकी हम कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे इसके हम शोल्डर का निशान लगाएंगे जो कि मैंने छः इंच पे लगाया है। आर्म होल इसका लेंगे हम सेवन इंच। तो इस तरह से यहाँ पे हम आर्म होल का निशान सेवन इंच पे लगा लेंगे। और इसका जो ब्रेस्ट साइज है वो है थर्टी सिक्स इंच। तो थर्टी सिक्स का जो चौथाई हिस्सा होता है वो हमें यहाँ पे निशान लगाना है जो कि होगा नौ इंच। इसे एकदम सीधा कर लेना है। अब हमें यहाँ पे इसके कमर का निशान लगाना है। कमर है इसकी बत्तीस इंच। बत्तीस का वन फोर्थ यहाँ पे होगा एट इंच, तो हम एट इंच पे निशान लगाएंगे और इस तरह से हमें निशान को मिला लेना है। और इसके बाद यहाँ पे हम मार्जिन ले लेंगे। तो हमने यहाँ पे डेढ़ इंच मार्जिन लिया है, इसको भी हम सीधा कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम इसके आर्म होल का निशान लगाएंगे। डेढ़ इंच से हम बैक आर्म होल की गोलाई देंगे और एक इंच से हम फ्रंट आर्म होल की गोलाई देंगे। तो इस तरह से निशान लगा के यहाँ पे हमें ये देखिए ये शेप दे देना है। ये हमने दोनों शेप दे दिए हैं। अब इसके बाद यहाँ पे इसके नेक का निशान लगाना है। नेक विड्थ हम रखेंगे ढाई इंच। जो हमारा फ्रंट नेक होगा वो रहेगा सिक्स इंच। तो अभी हम सिक्स इंच से ही निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ये निशान लगा लिया। और यहाँ पे हमें कुछ पान शेप में नेक बनाना है, तो इस तरह से यहाँ पे हम पान शेप में नेक को ड्रॉ कर लेंगे। ये हमने निशान लगा लिए हैं। अब यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो अभी हमें बैक पार्ट के हिसाब से इसको कट करना है और नेक की कटिंग अभी नहीं करनी है। अभी यहाँ से इसको हम ऐसे खोल लेंगे और बैक पार्ट को निकाल देंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पे इसके नेक की भी कटिंग कर लेंगे।
ये मैंने इसकी कटिंग कर ली है और जो आर्म होल की गहराई कट करनी थी वो भी कट कर लेंगे और हमने हाफ इंच तक शोल्डर भी डाउन करके कट किया है। तो इस तरह से इसकी कटिंग कर ली है। अब इसके बाद ये जो हमारा बैक पार्ट था उसको भी लेंगे। यहाँ पे भी हम इसके नेक का निशान लगाएंगे। इसकी नेक विड्थ रखेंगे हम ढाई इंच और इसकी जो बैक पार्ट की डीपनेस रखी वो रखी मैंने सेवन इंच और यहाँ पे हम गोल नेक बनाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पे भी इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे भी हमें हाफ इंच शोल्डर डाउन करके कट कर लेना है। तो इस तरह से मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब यहाँ पे ये जो कपड़ा बचा हुआ है इसको लेंगे और जितनी हमें लंबाई रखनी है उस हिसाब से इस तरह से मैंने इसको फिर से फोल्ड करके फोल्ड कर लिया है। तो यहाँ पे हमें दोनों साइड के जो पार्ट कट करते हैं उसकी कटिंग करनी है। तो देखिए इसकी जो जितनी चौड़ाई थी वो चौड़ाई मैंने पूरी ले ली है और चौदह इंच ऊपर का टॉप पार्ट का हमारा रहेगा तो चौदह इंच हम ऊपर निकाल देंगे। इसके बाद यहाँ पे इसकी हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो हमें इसकी जो लंबाई रखनी है वो रखनी है बयालीस इंच। ये तो हमारी लंबाई का निशान हो गया। इसके बाद यहाँ पे मैंने दो इंच मार्जिन भी ऐड किया है जो कि हमारा सिलाई में जाएगा। तो देखिए हमारा एक पार्ट जो है वो तीस इंच का कट के रेडी होगा। देखिए इस तरह से जो चौदह इंच हमने ऊपर निकाला था उसको मिलाते हुए और यहाँ से इसको हम कट कर लेंगे। अब इसके बाद ये जो सेंटर में जॉइंट है इसको भी खोल के हमारे जो दोनों पार्ट हैं उनको भी हमें अलग-अलग कर लेना है। तो ये हमारे दोनों पार्ट भी कट हो गए हैं। अभी इनको भी हम साइड में करते हैं और बाकी जो ये साइड से कपड़ा निकला हुआ है इसको भी हम अब फोर फोल्ड करके फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे हमें इसके आस्तीन की कटिंग करनी है। तो यहाँ पे मैंने इसको फोर फोल्ड में बिछा लिया है। आस्तीन की जो लंबाई रखनी है वो रखनी है सोलह इंच। सोलह इंच में हम डेढ़ इंच मार्जिन ले लेंगे। तो हमने साढ़े सत्रह इंच पे निशान लगा लिया है और इस निशान को यहाँ से सीधा कर लेंगे और यहाँ से हम एक निशान लगाएंगे एट इंच पे और यहाँ से हम इसको डाउन करेंगे तीन इंच। ये मैंने तीन इंच पे निशान लगा लिया। आगे की जो मोहरी रखनी है वो रखनी है पाँच इंच की। दस इंच की मोहरी रखनी है तो उसका हाफ लेंगे पाँच इंच और इस तरह से इसको हम मिला देंगे। इसके बाद यहाँ पे हमें मार्जिन ले लेना है। तो मार्जिन हमें इसमें उतना ही रखना है जितना हमने सूट में रखा है। अब ऊपर से यहाँ से हम इसमें आस्तीन का शेप दे देंगे। इस तरह से मैंने यहाँ पे शेप दे दिया। और अब ये जो हमने निशान लगाए हैं इन्हीं निशानों पे ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है।
तो आगे की साइड में जो हम गहराई कट करते हैं वो अभी हमने कट नहीं करी है, इसमें वो हम सिलाई करते वक्त कट करेंगे। और बाकी जो साइड से थोड़ा सा कपड़ा बचा था उससे हम डोरी बना लेंगे। तो अब हम करते हैं इसकी सिलाई। तो ऊपर का टॉप पार्ट लेंगे। यहाँ पे हमने ये नेक कट किया था तो नेक बनाना है। नेक बनाने से पहले हमने ये एक लेस ली है, इसको यहाँ पे इस तरह से सेंटर में ही एकदम सीधी इस तरह से लगा के सिल लेना है। इसके बाद हम यहाँ पे इसका नेक बनाएंगे। और जो हमारा बैक पार्ट है, बैक पार्ट का भी हम नेक इसी तरह से ही बना लेंगे। इसमें हमें लेस नहीं लगानी है, सिंपल ही हमें नेक बना लेना है। इसके बाद इसको ऐसे उल्टा करते हुए इसके शोल्डर भी जॉइंट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने लेस लगा के इसका नेक बना लिया था और दोनों साइड के नेक बनाने के बाद मैंने ये शोल्डर भी जॉइंट कर लिए थे। अब हम यहाँ पे आस्तीन को भी जॉइंट करेंगे। तो देखिए आस्तीन पे मैंने सिंपल सी डिज़ाइन बनाई है। तो अगर जो आपको भी ये डिज़ाइन बनाना सीखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से सीख सकते हैं। और इस तरह से आस्तीन को भी उल्टा करते हुए रखेंगे और यहाँ पे इसको भी सिल लेंगे। सेम इसी तरह से दूसरी आस्तीन को भी हम सिल लेंगे। तो दोनों आस्तीनें भी देखिए मैंने इस तरह से ज्वाइंट करके ले लिया है। अब हमें नीचे का जो हमारा पार्ट है उसको अटैच करना है। तो इस तरह से हम इसको खोल के रखेंगे और यहाँ पे एक निशान हम लगाएंगे तीन इंच पे। डेढ़ इंच तो हमारा मार्जिन में जाएगा, डेढ़ इंच हम और अंदर को निशान लगाएंगे। तो तीन इंच पे हमने निशान लगाया, जो दूसरा साइड है उस साइड में भी हम तीन इंच पे निशान लगा लेंगे। तो ये जो दोनों साइड मैंने निशान लगाया है, इसके जो अंदर का साइड है इसमें हमें प्लेट डालनी है, जो कि हमने इसके नीचे के लिए पार्ट कट किया था। इसमें जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उस कपड़े से हमें इसमें प्लेट भरनी है। तो इसको इसके ऊपर इस तरह से उल्टा करते हुए रखेंगे और जो हमने तीन इंच पे निशान लगाया था यहाँ तक हमें एकदम सीधी सिलाई लगानी है। तो देखिए इस तरह से रखेंगे और तीन इंच तक हम एकदम सीधी सिलाई लगा लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे हम इस तरह से प्लेट डाल लेंगे। तो ये जितनी भी हमारी प्लेट आएंगी सारी बराबर की ही प्लेट डालनी है। जिस हिसाब से आपके पास कपड़ा है उस हिसाब से आप यहाँ पे प्लेट भर के ले सकते हैं। ज़्यादा कपड़ा है तो आप घनी घनी प्लेटें डाल सकते हैं और अगर जो थोड़ा सा कम कपड़ा है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा छोटे छोटे भी प्लेट बना के ले सकते हैं। लेकिन ये ज़रूर याद रखना है कि जितनी भी हमें प्लेट डालनी है सारी बराबर की होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ये प्लेट डाल ली है और जो दूसरा वाला साइड है यहाँ पे भी हमें तीन इंच तक प्लेन सिलाई ही लगानी है। तो देखिए इस तरह से जो हमने प्लेट भरी है उसके बाद इसका जो लुक है कुछ इस तरह से आएगा। देखिए सेम इसी तरह से जो हमारा दूसरा पार्ट है उसमें भी हमें दूसरे पार्ट को सिल के रेडी कर लेना है।
तो देखिए दोनों पार्ट हमने यहाँ पे सिल के रेडी कर लिए हैं इस तरह से। अब इसके बाद यहाँ पे हम इसके फिटिंग के निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए ये जो निशान लगाया है इस तरह से, इस निशान पे हमें सिलाई करनी है। तो आप चाहें ये जो ऊपर वाला पार्ट है यहीं तक सिलाई लगा सकते हैं, या फिर आप नीचे तक थोड़ा सा लगाना चाहते हैं तो आप नीचे तक भी सिलाई लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ नीचे की साइड में तीन इंच नीचे तक सिलाई लगाई है। दूसरे साइड में भी हमें इसी तरह से ही सिलाई लगानी है। और जो ऊपर आस्तीन है, आस्तीन को भी हम इसी फिटिंग से ही यहाँ पे इस तरह से निशान लगा के यहाँ पे भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो जो हमने ऊपर के पार्ट से तीन इंच नीचे को निशान लगाया है वहाँ तक हम दोनों साइड में सिलाई लगाएंगे। देखिए दोनों साइड में मैंने यहाँ तक सिलाई लगा ली है। इस तरह से मैंने इसको सिल के रेडी कर लिया है। और अब हमें नीचे की साइड में साइड स्लिट्स बनानी है। तो देखिए सिलाई मार्जिन के बराबर से जो भी ये कपड़ा एक्स्ट्रा है इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसमें हमें चारों तरफ से साइड स्लिट्स बना के रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने साइड में इसको सिंपल ही फोल्ड कर लिया है, लेस नहीं लगाई है। आप चाहें तो इसमें लेस भी लगा के ले सकते हैं। दोनों साइड में मैंने इस तरह से लटकन अटैच किए हैं, ये देखिए। और अगर जो आप इसमें लेस भी लगाते हैं तो इसका लुक और भी अच्छा आ जाएगा। मैंने यहाँ पे लेस नहीं लगाई है। तो ये जो कुर्ती है हमारी ये बन के रेडी हो गई है। आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी, और अगर जो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करिएगा। Thanks for watching my video.